दुनिया में कोई भी चीज अपने आप के लिए नहीं बनी है दरिया खुद अपना पानी नहीं पीता पेड़ खुद अपना फल नहीं खाता फूल अपनी खुश्बू अपने लिए नहीं भी खेरता मदू मक्की अपना सहद नहीं खाती मालूम है क्यों? क्योंकि दूसरों के लिए जीना ही असली जिंदिगी है मुझे अपने जिंदिगी में एक चीज की तमन्ना है मेरे मालिक जो जो मेरी कॉमेडी देखते हैं उनका दामन सदा खुशियों से बरा रखना अपनी सरी के फिटनेस चे करने का आसान और देशी तरीका अपने कमरे का दरवाजा बन करो फिर मुडगा बन के देखो अगर बन गए तो फिट फिचर ने चार पेज पे निम्मन लिखने को दिया बोला आलश्य क्या है एक स्टुडेंट ने तीन पेज खाली छोड़कर एक पेज पे लिखा बड़े बड़े एक्सरों में कि यही आलश्य है फिचर के भारस से विदेश जाने वाली पहली मैला कौन है समय से बोले सीता से लंका गई थी रमी से कहा है कि हम जब लड़के करियर बना कर अपने पेरों पर खड़े होते हैं तब तक तो हमारे क्लास के लड़कियों के बच्चे अपने पेरों पर चलना इस्टाट हो जते हैं आप अगर मेरे जोक से परिसान है तो कस्टमर केर को कॉल करके अपना नेट बंस कर वाले क्योंकि हम तो सुद्धर ने वाले हैं नहीं लोग डूपते हैं तो समंदर को दोस देते हैं मंजिल ना मिले तो किस्मत को दोस देते हैं खुद तो समझने कल चलते नहीं जब ठोकर लगती है तो पत्थर को दोस देते हैं जमाना क्या कहेगा ये मस सोचो क्योंकि जमाना तो बहुत अजीव है ना काम्याब लोगों का मज़ाग उड़ाता है और काम्याब लोगों से जलता है अगर लोग सिर्फ समझने से समझ जाके तो मासूरी बजाने वारा कभी महाबारत नहीं होने दिता अजीब सी हालत है तेरे जाने के बाद मुझे भूग नहीं लगती कुछ खाने के बाद असू तेरे निकले तो आँके मेरी हो दिल तेरा धड़के तो धड़कन मेरी हो भगवान करे हमारी दोस्ती इतनी गहरी हो की नौकरी तुम करो और से लिरी मेरी हो अर्च किया है खिड़की से जाक के देखा तो रास्ते पे कोई नहीं था बाबा बाबा फिर रास्ते पर जाके देखा तो खिड़की में कोई नहीं गालिप से पूछा गया प्यार एक तरफ होना चाहिए या दोनों तरफ तोड़ा सोचने के बाद प्यार एक तरफ ही खुबसूरत है दोनों तरफ होने से कभी-कभी साधी हो जाती है किसी पोटों में पत्नी के दाय और बाय खड़ी उसकी दो सुन्दर सहिलियों में से आप जिसे आप ज़्यादा देखते हैं उससे आपकी विचार धरा इसपस्ट होती है कि आप दक्षन पंती है या वाम पंती है लेकिन आप जिदी दोनों सुन्दर सहिलियों को अन देखा कर सिर्फ अपनी पत्नी को देखते हैं तो आप कटल पंती है लड़का लड़की को अपने कान बिठा का ले जा रहा था लड़की बोले अपन कहा जा रहे हैं लड़का बोले लॉंग ड्राइब पे लड़की बोले वाओ पहले क्यों नहीं बताया तो लड़का बोले मुझे खुद को भी पता चला है तो लड़की वो कैसे लड़का वो लेगाडी के ब्रेक नहीं लग रहे है मेरी महपत को अपने दिल में डूंड लेना और हाँ आटे को अच्छी तरह गूंद लेना मिल जाए अगर प्यार तो खोना नहीं प्याज काटते वक बिल्कुल रोना नहीं मुझसे रूट जाने का बहाना अच्छा है थोड़ी देर और पकाव आलू अभी कच्छा है मिलकर फिर खुश्यों को बाटना है टमाटर जरा बारे की ही काटना है लोग हमारी महपत से जलना जाए चावा जरा टाइम पे देक लेना कहीं गरना जाए कैसी लगी हमारी गजल बता देना नमक कम लगे तो और मिला लेना तलग गरीबी की भी एक हद होती है मेरे फॉन में एरोप्लेन मोड की जगा साइकल मोड आ रहा है जेकर साब चुआ अगर पत्थर का हो तो सब उसे पूछते हैं मगर जिन्दा हो तो मारे बगर चैन नहीं साब अगर पत्थर का हो तो सब उसे पूछते हैं मगर जिन्दा हो तो उसे उसी वक्त मार दिया जाता है मा अगर पत्थर की हो तो सब पूछते हैं मगर जिन्दा है तो कीमत ही नहीं समझते बस यही समझ में नहीं आता है कि जिंदगे में इतने नफरत क्यों है और पत्थरों से इतनी महपत क्यों जिस तरह लोग मुर्दा इंसानों को कंदा देना पुन्य समझते हैं कास इसी तरह जिन्दा इंसानों को सहरा देना पुर्ण्य समझने लगे तो जिन्दगी आसान हो जाएगी प्रैम्राम सार खमागणी जै स्रीक्रिश्न